दोस्तों नमस्कार, डेटसन redigo चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए धन्यवाद, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से शुक्रिया। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं tepit cover और ऑयल सम्प को कब रिप्लेस कराना चाहिए। ठीक है, तो होता क्या है, हमारे मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं और आज भी 10-15 मिनट पहले भी एक कमेंट आया था कि सर हम डीलर पे गए थे, उन्होंने हमारी गाड़ी का ऑटोमेटिक ऑयल सम्प लीक हो रहा था, मतलब गाड़ी में कुछ लगा हुआ नहीं है ना, वो ऑयल सम्प टूटा हुआ है कहीं से, तो वो हमने देखा तो कि इंजन ऑयल हल्का हल्का सा नीचे गिर रहा था। तब हम जब हम डीलर पे गए या उसको दिखाया तो उसने बोला कि ऑयल सम्प रिप्लेस ही होगा। ठीक है, पर वो ऑयल सम्प कहीं से टूटा हुआ भी नहीं था। और थोड़ी देर बाद जब उसने सही से चेक किया तो ऊपर से उसने वो भी बता दिया कि इसका tepit cover भी रिप्लेस होगा। ठीक है ना। तो उन्होंने ये भी पूछा कि सर अगर वो ऑटोमेटिक अपने आप ही लीक हो जा रहे हैं तो उनको क्या रिप्लेस ही कर देना चाहिए। ठीक है ना। तो आज इसी टॉपिक पे बात करूंगा मैं कि उस ऑयल सम्प को और tepit cover को किन कंडीशन में रिप्लेस करना चाहिए और कब वो वापस रिसाइकल होके यानी साफ वाफ होके दोबारा लग सकते हैं आपकी गाड़ी में। ठीक है, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कब किन कंडीशन में उनको, किस कंडीशन में उनको रिप्लेस कराना चाहिए। दोस्तों आपने नोटिस किया होगा कभी-कभी क्या होता है, सबसे पहली बात तो सीधी सी बात है, अगर आपकी गाड़ी का ऑयल सम्प नीचे से लग जाता है, वो आपने कभी भी बहुत सारी गाड़ियों में नीचे से लगने के बाद उसको रिप्लेस कराया होता है, वो तो रिप्लेस हो गई होगा। बट एक कंडीशन वो आती है, मान लो आपकी गाड़ी हो जाती है ओवर हीट, ठीक है, ओवर हीट बहुत ही ज़्यादा बुरी तरह हो गई है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, जगह जगह से इंजन ऑयल लीकेज होना स्टार्ट हो जाता है। ऑयल सम्प में भी कई जगह से होगा, tepit cover भी कई जगह से लीक होगा, ठीक है ना। तो उस कंडीशन में क्या होता है, ऑयल सम्प और tepit cover का जो सरफेस होता है, tepit cover वो ऊपर वाले tepit cover की बात कर रहा हूँ फ्रेंड्स, जो ब्लैक कलर का हेड के ऊपर रखा रहता है, ठीक है। तो ये डायरेक्ट एक सीलेंट के थ्रू, जो ब्लैक कलर की सीलेंट आती है, देखा होगा आपने, जिससे शीशे चिपकाए जाते हैं ना, वो उसी तरह की एक ब्लैक कलर की सीलेंट होती है जो डीलर पे ही मिलती है ओरिजिनल। तो उसको, उसके ऊपर tepit जब नया वो लगाते हैं तो उस tepit cover के ऊपर और ऑयल सम्प के ऊपर लगा के उसके ऊपर रख देते हैं। रखने के बाद बोल्टों से टाइट करके उनको रिप्लेस कर देते हैं, मतलब टाइट करके फिक्स कर देते हैं। बट अगर आपकी गाड़ी ओवरहीट हुई है तो ओवरहीट होने की वजह से आपकी गाड़ी के जो tepit cover और ऑयल सम्प है, इनका सरफेस, क्योंकि वो प्लास्टिक के हैं और लोहे से बिल्कुल, जो इंजन जो है वो हेड जो है वो एल्युमिनियम का है और लोहे का है, तो एल्युमिनियम का है एक्चुअली, तो वो इतना गर्म हो जाता है, उसकी वजह से उनका सरफेस ऊपर नीचे हो जाता है, थोड़ा अनइवन हो जाता है। तो अगर हम उनको खोलने के बाद दोबारा उस पर बॉन्ड लगा के उसको लगाते हैं तो वो कामयाब नहीं होता है, ठीक है। तो उस कंडीशन में हमें रिप्लेस उनको कराना पड़ता है।
अगर गाड़ी आपकी बहुत ज़्यादा ओवर हीट हुई है, ठीक है, ओवर हीट होने के बाद भी अगर वो खुल रहे हैं, उनसे वहाँ से ऑयल लीक हो रहा है, तो उस कंडीशन में हमको चेक करना चाहिए कि वो रिप्लेस हो सकते हैं या फिर उनको दोबारा साफ़ करके लगाया जा सकता है कि नहीं लगाया सकता है, एज पर कंडीशन। पर अगर बहुत ज़्यादा बुरी तरह से चारों तरफ से लीक हो रहा है तो रिप्लेस कर दो, रिस्क मत लो इंजन से, ठीक है। अब अगर आपकी गाड़ी ओवरहीट हुई है तो और क्या-क्या चीज़ इन चीज़ों से अलग, ऑयल सम्प और tepit cover से अलग आपकी गाड़ी में ख़राब हुआ होगा, वो चीज़ में मैं आपको बता रहा हूँ। बहुत से लोग क्या करते हैं, गाड़ी ओवरहीट हुई हमारी, <clears throat> overheat होने के बाद ऑयल सम्प और tepit cover हमने रिप्लेस करा लिया, कूलेंट वूलेंट डलवाया और हम चल दिए, कोई दिक्कत नहीं है। दो दिन बाद फिर प्रॉब्लम आ जाती है। वो आती क्यों है? क्योंकि जो हमारी गाड़ी में थर्मोस्टेट वाल और कूलेंट एल्बो लगी रहती है वो डायरेक्ट हेड पे ही लगी होती है और वो प्लास्टिक की ही होती है, और उसके अंदर जो थर्मोस्टेट वाल होता है वो इनबिल्ड आता है, वो भी प्लास्टिक का ही होता है फ्रेंड्स। वो भी उस टाइम पर ख़राब हो जाता है, प्लास्टिक का जो ऑयल थर्मोस्टेट वाल होता है वो भी ख़राब हो जाता है, और उसके ख़राब होने की वजह से आपकी गाड़ी में ओवर हीटिंग की प्रॉब्लम सोल्व नहीं हो पाती है और वहाँ से तो गाड़ी चली जाती है, पर दो तीन दिन बाद ये प्रॉब्लम दोबारा क्रिएट होना स्टार्ट हो जाता है और गाड़ी दोबारा ओवर हीट होती है पक्का, ठीक है। तो जब ओवर हीट हो आपकी गाड़ी तो ये ऑयल सम्प और tepit cover के साथ उसको भी रिप्लेस कराएँ। और एक और चीज़, जो तीनों इग्निशन कॉइल होती हैं वो भी ओवर हीट होने की वजह से ना, वो आगे का जो उनका मेटल होता है वो गर्म होके हीट होके ना फूल सा जाता है। अगर उनकी कंडीशन सही हो, वो वर्किंग सही कर रही हो तो उनको चलाओ, वरना उनको भी रिप्लेस करा लो, ठीक है। तो अब समझ में आ गया होगा tepit cover, oil sump और थर्मोस्टेट वाल। मेन तो tepit cover और ऑयल सम्प है कि किस कंडीशन में हमको रिप्लेस कराना चाहिए अगर आपकी गाड़ी ओवरहीट हुई है तो, ठीक है। अब बात करते हैं कि डीलर वालों ने बताया कि ये तो रिप्लेस ही होंगे। मान लो अगर वो ऑटोमेटिक आपकी गाड़ी ओवरहीट भी नहीं हुई है, चलते चलते अचानक लीक हो जाते हैं, तो पहले सबसे पहले बता देता हूँ tepit cover होता कहाँ से लीक है और कब लीक होता है, ठीक है। दो बाद में ऑयल सम्प के बारे में बताता हूँ। tepit cover जो होता है हमारा मैक्सिमम टाइम एग्जॉस्ट मैनीफोल्ड की तरफ से लीक होता है, क्योंकि वहाँ पर पीछे गर्म एग्जॉस्ट मैनीफोल्ड से गर्म गैसेस निकल के जाती हैं, तो वो कभी-कभी क्या होता है मैक्सिमम टाइम वहीं से ही लीक होता है। और लीक होने के बाद हमें पता कब चलता है, जब हमारी गाड़ी चलती रहती है रनिंग टाइम पे tepit cover से इंजन ऑयल आके गर्म उस पर <clears throat> exhaust manifold के ऊपर गिरता है और वहाँ पे निकलता है धुआँ। धुआँ निकलते ही हमें तुरंत पता चलता है गाड़ी में से कुछ एबनॉर्मल हो गया है और हम गाड़ी बंद कर देते हैं। डीलर पे जाती है तो ऑटोमेटिक वो पता कर लेते हैं कि tepit cover leak है, ठीक है। एग्जॉस्ट मैनीफोल्ड की तरफ से लीक होता है, वहाँ से हमें पता चल गया, ठीक है।
अब दूसरा ऑयल सम की बात कर लेते हैं, वो भी सेम यही कंडीशन है कि वो कभी-कभी लीक हो जाता है। मैक्सिमम टाइम देखा होगा वो चलते चलते ही ऑटोमेटिक लीक होते हैं, वैसे कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर ऑटोमेटिक वो लीक हो रहे हैं तो उनको साफ़ करके क्या लगाया जा सकता है कि नहीं दोबारा। अगर डीलर वाले बोलते हैं आपसे कि ये रिप्लेस ही होंगे तो वो गलत है, रिप्लेस नहीं होंगे, कंडीशन होती है। होता क्या है, उनको खोल के दोबारा अच्छे से साफ़ वाफ करके, क्योंकि गाड़ी ओवरहीट नहीं हुई है तो उस कंडीशन में चांसेस ज़ीरो परसेंट हैं उनका सरफेस अनइवन होने के, tepit cover के और ऑयल सम्प के। तो वो खुल के अच्छी तरह से साफ़ होके उन पे दोबारा सीलेंट लगा के लगाया जा सकता है, वो हंड्रेड परसेंट लग सकते हैं। अगर वो टूट गए हैं, डैमेज हो गए हैं तो वो तो रिप्लेस होंगे ही, पर अगर वो ऑटोमेटिक चलते चलते लीक हुए हैं और उनका सरफेस ख़राब नहीं हुआ है, सरफेस बिल्कुल बराबर है, तो वो रिप्लेस नहीं होंगे फ्रेंड्स। दोबारा उसमें सीलेंट लगेगी जो ब्लैक कलर की आती है, लगाने के बाद उनको लगा दिया जाता है, फिर उसके बाद उसमें इंजन ऑयल डाल के गाड़ी को डिलीवर कर देना चाहिए मेरे हिसाब से तो। और आप अपनी गाड़ी को ले आओ, ठीक है। सरफेस चेक करने का बहुत आसान तरीका है, tepit cover हो या ऑयल सम्प हो, उसके ऊपर स्केल रखो ऐसे, उसमें आपको गैप दिखाई दे जाएगा। अगर ऊपर नीचे होगा ना सरफेस अब अनइवन होगा तो ऑटोमेटिक दिखाई दे जाएगा, ठीक है। तो ये आपको तरीका मैं बता दे रहा हूँ। हम भी ऐसे ही करते थे, अगर हल्का फुल्का सा भी अनइवन थोड़ा बहुत भी होता था तो हम चला देते थे, हम रिप्लेस नहीं करते थे, ठीक है ना। तो मैं आपको बता देना चाह रहा हूँ फिर से, अगर ऑटोमेटिक लीक हो तो रिप्लेस मत कराओ, दोबारा सीलेंट लगवा के उनको फिक्स कराओ, वो चल जाएंगे। अगर आपकी गाड़ी ओवरहीट हुई है और वो अनइवन हो गए हैं तो ही उस कंडीशन में आप रिप्लेस कराओ। तो मैं दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी जो मैं आपको बताना चाह रहा था। मेरी हर एक वीडियो आपके फ़ायदे से रिलेटेड होती है। मैं यही चाहता हूँ आपसे कोई एडिशनल कुछ ले ना ले, जो मुझे अच्छा लगता है मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। तो चलो मिलते हैं किसी और अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much.